हेलो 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 और आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक ऐसी चीज़ की जो लगभग हर एक घर में होता है। तो ये है हिक्स का डिजिटल थर्मोमीटर। पहले थर्मोमीटर आते थे जिसमें कि पारा भरा हुआ होता था। हाँ उसको मुँह में रखते थे, वो ऊपर जाता था और फिर हमें पता चलता था कि बॉडी का टेम्परेचर कितना है। लेकिन आजकल इतना आसान हो गया है कि नंबर देखो और आपको पता चल जाएगा कि बॉडी का टेम्परेचर कितना है। तो आइए आपको दिखाते हैं हिक्स का डिजिटल थर्मोमीटर। ये एक प्लास्टिक के केस में इस तरह से आता है और ये है आपका थर्मोमीटर के ऊपर ये होता है ना कि किसी का ओरिजिनल है ये, इसे उसमें आपको दिखाई दे रहा होगा हिक्स ओरिजिनल। हाँ तो ये देखने के बाद चलिए अब देखते हैं थर्मोमीटर को। थर्मोमीटर को यहाँ जो मैंने बटन दबाया उससे ऑन कर लेते हैं। नॉर्मली यही नंबर आता है उस पर, फिर लास्ट की जो दो या तीन या पाँच <coughs> हिस्ट्री होती है आपकी वो आ जाती हैं, मतलब लेटेस्ट आपने जो चेक किए होंगे थर्मोमीटर, जो टेम्परेचर निकला होगा वो। तो ये हो गया आपका थर्मोमीटर। अब काम की बात इस पर लिखी हुई है जो मैंने स्लिप अभी निकाली है। हाँ, इसी स्लिप पर, इसी स्लिप पर लिखा हुआ है कि क्या डायरेक्शंस हैं, यानी कि आप इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, यानी और अगर आपको टेम्परेचर फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में बदलना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं। ओरल यूज़ के लिए है, आर्म पिट यूज़ के लिए है, रेक्टल यूज़ के लिए है, कैसे कैसे इस्तेमाल करना है वो आपको <laughs> यही बता सकते हैं। लाइक वो यहाँ पे लिखा हुआ है, आप आराम से पढ़ के समझ सकते हैं। बैटरी कैसे रिप्लेस करनी है, दरअसल ये बैटरी वाला प्रोडक्ट है, तो वो कैसे रिप्लेस आप कर सकते हो जब बैटरी ख़त्म हो जाए, यानी कि ये चलना बंद कर दे तो हम उसे कैसे बदलेंगे, वो चीज़ है। वार्निंग भी दी हुई है, यानी कि इसके साथ में क्या-क्या नहीं करना है, तो वो चीज़। और इस्तेमाल करने से पहले आपको पढ़ने के लिए, ध्यान से पढ़ने के लिए कहा गया है। ये है हमारा थर्मोमीटर का मॉडल कि कैसा है ये। यहाँ पे बैटरी कैप है, ये ऑन ऑफ बटन है, ये एलसीडी है, प्रोब है। प्रिकॉशंस भी दिए हुए हैं कि क्या नहीं करना है, बेंट नहीं करना थर्मोमीटर को, बॉयल नहीं करना है पानी में उसको, है ना, और भी चीज़ें। तो ये हो गया आपका ख़त्म। तो ज़रूरी ज़रूरी बातें हो गई हैं हमारी, सबके घर में इम्पोर्टेंटली होना चाहिए, वरना हल्का सा भी फीवर आता है तो लगता है वो फीवर आ गया। हाँ जी, चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे मिलते हैं।